साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग जो है शहीदों संबंधित जो आर्मी की पॉलिसी है एन ओ के, जिसका फुल फॉर्म है Next of Kin, जिसे हिंदी में हम लोग कहते हैं निकटतम परिजन नीति, इस पॉलिसी के बारे में बात करेंगे। चूँकि यह पॉलिसी वर्तमान में काफ़ी चर्चा में है। सबसे पहले प्रश्न उठता है कि यह चर्चा में क्यों आया। देखिए, जुलाई 2023 में, जुलाई 2023 में सियाचिन में अपने साथियों को बचाते हुए कैप्टन अंशुमान सिंह जो थे वो शहीद हो गए थे। तो उनकी वीरता को मद्देनजर रखते हुए राष्ट्रपति ने 5 जुलाई 2024 को शहीद अंशुमान सिंह को, अंशुमान सिंह की जो पत्नी है स्मृति और मां मंजू सिंह को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया था। कीर्ति चक्र जो है ये वीरता के लिए दिया जाने वाला, दिया जाने वाला जो पुरस्कार है उसमें से सबसे उच्च पुरस्कारों में दूसरे नंबर पे आता है। तो इस पुरस्कार के बाद जो है, जो शहीद अंशुमान सिंह जी रहे हैं, इनके माता-पिता मीडिया में आते हैं और उन्होंने बयान दिया और उसमें इन्होंने अपने बहू पर आरोप लगाया कि उनकी बहू स्मृति यहाँ से सब कुछ लेकर के, मतलब उस घर से लेकर सब कुछ चली गई है, उसने अपना पता भी बदल दिया है और उनके पास कीर्ति चक्र के संबंध में कोई दस्तावेज नहीं है। स्मृति ने बेटे को मिले कीर्ति चक्र को छूने तक नहीं दिया। तो चूंकि इस पॉलिसी को लेकर के इन्होंने प्रश्न उठाए हैं इनके पिता ने, और उन्होंने सरकार से इस पॉलिसी को बदलने की मांग की है। तो इसी पॉलिसी के बारे में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। जो शहीद अंशुमान सिंह जी हैं, जी रहे हैं, उनके माता-पिता ने लगातार मीडिया में आकर के अपनी बहू के खिलाफ इस प्रकार के आरोप लगाए हैं। एक मीडिया रिपोर्ट में ये भी थी कि जो इनके पिताजी थे वो अपने छोटे बेटे से अपनी बहू की शादी कराना चाहते थे, परंतु उनकी बहू नहीं करना चाहती रही होंगी। तो ये सब चीज़ें इस समय मीडिया में काफ़ी चर्चा में रही हैं। तो इसी को लेकर के ये जो एनओके पॉलिसी है ये महत्वपूर्ण हो जाता है। हमें समझना चाहिए कि ये एनओके पॉलिसी आखिर है क्या और इसमें संशोधन की मांग क्यों हो रही है। तो इसी को हम लोग यहाँ पर चलिए देखते हैं और इसके विभिन्न पक्ष क्या हैं उसको भी यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो देखिए, दिवंगत कैप्टन अंशुमान के पिता ने अपने बेटे को मरणोपरांत कीर्ति चक्र मिलने के बाद भारतीय सेना की निकटतम परिजन नीति एनओके में संशोधन की मांग की है। अब प्रश्न उठता है कि एनओके है क्या। देखिए, निकटतम परिजन या एनओके शब्द का मतलब है किसी व्यक्ति के पति, पत्नी, निकटतम रिश्तेदार, परिवार के सदस्य या कानूनी अभिभावक से है। लेफ्टिनेंट जनरल सेवानिवृत्त नितिन कोहली कहते हैं कि एनओके को सरकार या सेना तय नहीं करती, ये व्यक्ति को खुद करना पड़ता है। अगर किसी की शादी नहीं हुई हो तो आमतौर पर उसके माता-पिता निकटतम परिजन के तौर पर दर्ज होते हैं। वहीं शादी की स्थिति में यह बदलकर जीवन साथी हो जाता है। देखिए, जैसे कोई व्यक्ति अपना विल बनाता है, वसीयत बनाता है, उसी प्रकार से जो आर्मी मैन होता है वो अपनी एक एनओके या एक प्रकार से बिल बनाता है कि यदि वो शहीद होता है तो उसके बाद जो उसके मिलने वाली सुविधाएं हैं जैसे पेंशन इत्यादि हैं, उस पर किसका हक होगा, किसे मिलेगा। तो ये कुल मिलाकर के ये डिसाइड करने का जो पूरा कार्य होता है वो जो व्यक्ति होता है, जो आर्मी मैन है, उसके ऊपर है कि वो किसको अपने परिवार में किसको कितना क्या देना चाहता है, वो खुद डिसाइड करता है। इसमें सरकार या आर्मी का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, जो NOK पॉलिसी है वो, ठीक है। देखिए, नितिन कोहली कहते हैं कि अगर सैन्यकर्मी के पास पर्याप्त कारण है तो वह अपना NOK बदल सकता है, लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है। वहीं सेना से सेवानिवृत्त एक दूसरे लेफ्टिनेंट जनरल कहते हैं कि सैन्यकर्मी अपनी मर्जी से NOK तय करता है। वह कहते हैं कि सेना में व्यक्ति को पार्ट टू ऑर्डर भरना पड़ता है, तभी उसकी शादी रिकॉर्ड पर आती है। उसे इस फॉर्म में भरना होता है कि उसकी शादी कब, कहाँ और किसके साथ हुई, जिसके लिए कुछ दस्तावेज भी लगते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल कहते हैं कि अगर कोई महिला दूसरी शादी कर लेती है तो कीर्ति चक्र माता पिता के पास चला जाता है। ठीक है, पहले क्या होता था कि यदि जो विधवा महिला है, यदि वह शादी कर लेती है तो जो उसको पेंशन मिलती थी वो बंद हो जाती थी, परंतु इस नीति में भी परिवर्तन किया गया है। अब क्या है कि यदि वह विधवा दूसरी शादी करती है तो भी उसकी पेंशन बंद नहीं होती है। यह एक तरीके से देखा जाए तो एक सकारात्मक परिवर्तन है। ठीक है, देखिए, वह कहते हैं कि यह पहली बार नहीं कि जब किसी सैनिक के परिवार ने NOK नीति में बदलाव की मांग की है। कारगिल युद्ध के बाद इस तरह के कई केस सामने आए हैं, आए थे। वहीं retired general, retired major general GD Bakshi कहते हैं कि सेना में सेवा के दौरान कोई भी जवान एडजुटेंट जनरल ब्रांच के जरिए अपनी बिल बन, बिल बनवा सकता है, जिसमें वह तय कर सकता है कि उसके न रहने पर उसकी संपत्ति किस आधार पर बांटी जाए। तो वर्तमान में जो शहीद अंशुमान सिंह के जो पिता हैं, जो कि एक तरीके से देखा वो जो है आपके आर्मी के जेसीओ पद से सेवानिवृत्त हैं, मतलब उन्हें आर्मी की जो रिटायरमेंट के बाद जो पॉलिसी है या जो फैसिलिटियां हैं वो उनको मिल रही हैं वर्तमान में। उन्होंने जो आरोप अपनी बहू पे लगाए हैं, तो इसमें चूंकि यह जो भी पूरी बिल है कि किसको क्या मिलेगा, ये उनके लड़के ने तय किया है, उनकी बहू ने नहीं तय किया है। ठीक है, उनके लड़के ने शहीद होने से पहले यह बिल तैयार करके गए थे कि किसको कितना मिलेगा। और वर्तमान में देखा जाए तो शहीद की जो पत्नी है वो कोई कार्य नहीं करती है, मतलब वो नौकरी में नहीं है, जबकि शहीद के जो पिता हैं वो पेंशन उनको मिलती है। मतलब आर्थिक रूप से देखा जाए तो उनकी जो विधवा हैं, मतलब शहीद की जो पत्नी है, वो आर्थिक रूप से निराश्रित हैं, जबकि उनके जो पिता हैं उनको पेंशन मिलती है। देखिए, अब इस नीति में राज्य स्तर पर भी जो पैसे दिए जाते हैं शहीद व्यक्ति को, उस नीति में भी परिवर्तन किए गए हैं। जैसे सेना में सेवा के दौरान जाने के मामलों में, जान जाने के मामलों में जो मृत्यु होती है, शहीद होते हैं, इस मामलों में अक्सर राज्य सरकारें भी आर्थिक मदद करती हैं। इस तरह के मामलों को देखते हुए कई राज्य सरकारों ने अपनी नीतियों में बदलाव किया है। मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में इसे लेकर एक फैसला लिया था। अगर कोई सुरक्षाकर्मी शहीद होता है तो राज्य सरकार की तरफ से मिलने वाली आर्थिक मदद को पत्नी और माता-पिता के बीच बराबर बांटा जाएगा। वहीं उत्तर प्रदेश ने साल 2020 में फैसला किया था कि अगर प्रदेश का कोई सैन्यकर्मी शहीद होता है तो उसे 25 लाख रुपए की जगह 50 लाख रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी। इनमें से इस 50 लाख में से 35 लाख रुपए पत्नी को और 15 लाख रुपए माता-पिता को दिए जाएंगे। तो मतलब जो शहीद अंशुमान सिंह को जो 50 लाख की अनुग्रह राशि मिली है, उसमें से 35 लाख उनकी पत्नी को मिला है और 15 लाख उनके माता पिता को मिला है। तो ऐसा नहीं कि उनके माता पिता को कुछ नहीं मिला है, जैसा कि वो मीडिया में लगातार उनका ये आरोप रहा है कि उन्हें कुछ नहीं मिला है। तो यहाँ मतलब जो प्रदेश सरकार ने दिया है उसमें भी मिला है और जो आर्मी की तरफ से मिला है उसमें भी उनको कुछ हिस्सा मिला है। तो देखिए, इसी प्रकार से हरियाणा सरकार ने भी अनुग्रह राशि में बदलाव किया था। इसके मुताबिक तीस फीसद राशि शहीद के माता पिता और सत्तर फीसद राशि पत्नी और बच्चों को दी जाती है। इसका एक पहलू और है, वो क्या है? फिलहाल जो NOK NOK की परिभाषा है वह पश्चिमी देशों की नीतियों पर आधारित है, लेकिन भारतीय परिवारों की स्थिति अलग है। इस नीति के तहत अगर कोई अविवाहित सैनिक शहीद होता है तो माँ आमतौर पर NOK होती है, ठीक है, Next of Kin होती है और पिता बाद में। वहीं एक बार शादी हो जाने पर माता पिता का नाम हटा दिया जाता है और उसकी पत्नी को NOK बना दिया जाता है। सितंबर 2016 में नगरोटा में शहीद हुए मेजर अक्षय गिरीश की मां मेघना गिरीश कहते हैं कि पश्चिमी देशों से नकल की गई इस NOK की परिभाषा का भारत और भारतीय संस्कृति की वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि यहाँ परिवार जवान पर निर्भर होते हैं। ऐसा लगता है कि नीति निर्माता यह भूल गए हैं कि भारत में माता-पिता ऐसे बच्चों का पालन पोषण करते हैं जो देश की रक्षा करते हैं। माता-पिता बच्चे का माता-पिता और बच्चे का बंधन जीवन भर का होता है और हमारे देश में सबसे अच्छी सामाजिक सुरक्षा प्रणाली माता-पिता और बच्चों की है, जो एक दूसरे की देखभाल करते हैं। दरअसल भारतीय बच्चे 18 साल की उम्र में घर नहीं छोड़ते, जैसा कि यूरोपियन कंट्री में देखा जाता है। तो यह एक पक्ष है जो एक शहीद की माँ के द्वारा कहा गया है, और इसमें यह भी पक्ष है कि जो शहीद की पत्नी है, देखा जाए तो उन्होंने भी अपना एक पति खोया हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने जो ये NOK की पॉलिसी है, NOK की पॉलिसी है क्या, उसको यहाँ पर समझा। इस पॉलिसी में एक प्रकार से जो शहीद व्यक्ति, मतलब जो आर्मी मैन होता है, वो जब आर्मी में सेलेक्ट होता है तो वो अपनी एक बिल बनाता है। उस बिल के अनुसार ही उसके शहीद होने पर या उसके न रहने पर जो उसको सुविधाएं मिलती हैं, मतलब या अनुग्रह राशि या जो सुविधाएं मिलती हैं, पेंशन इत्यादि मिलती है, वो उसका बंटवारा किस प्रकार से उसके निकटतम परिचितों के बीच में होगा, उसके बारे में वो अपना विवरण देता है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।